हसदेव जंगल को बचाने जनता ने उठाई आवाज तो वहीं गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने कलेक्ट्रेट पहुंचकर ज्ञापन सौंपा। chattisgarh में पिछले कुछ दिनों से हसदेव जंगल की कटाई को रोकने और घने जंगलों की अंधाधुंध कटाई को रोकने विभिन्न संगठनों ने अपनी आवाज बुलंद की है और इसका खुलकर विरोध करना शुरू भी कर दिया है। वहीं भाजपा सरकार की सत्ता में आते ही जिस तरह से हसदेव जंगल की कटाई की शुरुआत की गई है, इसके विरोध में लगातार आदिवासी समाज के लोग विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी कड़ी में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के कार्यकर्ताओं ने जिला मुख्यालय पहुंचकर हसदेव जंगल बचाओ के नारों के साथ जमकर विरोध प्रदर्शन किया। इसके साथ ही आम जनता ने भी durg शहर में मानव श्रृंखला बनाकर हसदेव जंगल को बचाने अपनी गुहार लगाई। इस मामले में उन्होंने बताया कि जिस तरह से लगातार कोयला खनन के लिए इस क्षेत्र में जंगलों की कटाई हो रही है, इससे आदिवासी समाज जो इस समय जंगल के रक्षक हैं और इससे सर्व आदिवासी समाज भी खतरे में पड़ गया है। उन्होंने अपने मांग पत्र में आगामी दिनों में अगर उनके द्वारा मांग पूरी नहीं की गई तो राष्ट्रीय स्तर पर जंगल को बचाने विरोध प्रदर्शन करने की बातें कही है।
ये जो हसदेव जंगल जो मनमानी तरीका से केंद्र सरकार और राज्य सरकार की सहमति से अंधाधुंध जो कटाइयाँ चल रही है ना, उसके विरोध में हम लोग आज गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के बैनर तले आज पूरा आदिवासी समुदाय और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के durg bhilai के पदाधिकारियों एवं सदस्यों के साथ हम लोग ना विरोध प्रदर्शन करते हुए आज कलेक्टर कार्यालय में आए हुए हैं। हम लोग ज्ञापन देने आए हैं और ये जो भाजपा की सरकार, दो मुही की सरकार है, जैसे ही आदिवासी को खुश करने के लिए राज्य में आदिवासी मुख्यमंत्री बनाया है, उसी दिन से हसदेव परियोजना को जंगल को काटने के लिए लोग आदेश जारी कर दिए हैं। तो इससे साफ जाहिर होता है कि सरकारें संविधान को दरकिनार करते हुए आदिवासियों को एक तरफा घास मूली गाजर की तरह लोग काटे जा रहे हैं। एक तो जंगल को काट रहे हैं कोयले खदान के लिए, दूसरा जंगल ये लोग क्या कर रहे हैं कि हिरण बाघ पालने के लिए वो वहाँ के अरण्य के जंगल को बचाते हैं और वहाँ के आदिवासियों को निकाल देते हैं जानवर पालने के लिए। जैसा अभी अभ्यारण्य कई भी जगह अभ्यारण्य बनाए बनाए हुए हैं, वहाँ के आदिवासियों को वही तो है ना, सरकार दादागिरी पे उतर रहा है ना। मुख्यमंत्री भी, हाँ मुख्यमंत्री भी साय जी बने हुए हैं, उसी दिन से तो चालू हो गया ना। कांग्रेस सरकार भी था तो वो भी अपना, ये आदिवासियों के साथ धोखा है और ये लोग ठान लिए कि आदिवासियों को ख़त्म करके ही यहाँ पे एक सत्ता राज किया जाए करके, और आदिवासी को ये लोग सपना देखना भूल छोड़ दें आदिवासियों को ख़त्म करने की, क्योंकि आदिवासी प्रकृति पूजक है और प्रकृति जिस दिन विनाश करोगे तो आप भी नहीं रहोगे। प्रकृति ही आदिवासी है, आदिवासी ही प्रकृति है।
देखिए, केंद्र और राज्य सरकार जो आदिवासियों के जल जंगल ज़मीन पे इन लोग विनाश कर रहे हैं, ख़त्म करने की एक साजिश है। ये घटना देखते हुए, सरकार के निर्णय देखते हुए लग रहा है कि ये आदिवासियों को सरासर ख़त्म करने की साजिश है और इसमें ऑक्सीजन कम हो जाएगा। जंगल जैसे हसदेव वाला जो जंगल काटने के लिए आ, सरकार अपने मित्रों को खुश करने के लिए, केंद्र सरकार अपने मित्रों को खुश करने के लिए जो आ, नियम बनाई है, ये गलत है। और जंगल है तो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है तो मानव जीवन, मानव जीवन, जीव जंतु हैं इस तरह से। और सरकार सरकार से हम, केंद्र सरकार और राज्य सरकार से मांग करते हैं कि हसदेव जंगल को ना काटा जाए और जीव जंतुओं को सुरक्षित कर जाए। मानव जाति को सुरक्षित रखने के लिए जल, जंगल, ज़मीन बहुत ज़रूरी है। और इस इसके विपरीत अगर सरकार काटने का निर्णय लेती है तो पूरे भारत में इसका विरोध किया जाएगा सभी संगठनों का, आदिवासी समाज के लिए। खाली ये आदिवासी समाज के लिए ऑक्सीजन ज़रूरी नहीं है, ये सभी मानव, सभी समुदाय के लिए बहुत ज़रूरी है।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.